नमस्कार, मैं रावर अन्वीजी आज मैं आप लोगों के बीच अपनी लिखी हुई एक कभीता पढ़ने जा रहूँ और ये कभीता एक लड़के के वास्तविक जिंदीगी पर उसके जिंदीगी के वास्तविक घटना पर अधारी थे उस लड़के को बच्पन में एक लड़की से मुहबत हो गया था वो दुनों साथ में पढ़ते थे वो दुनों एक दूसरे को पसंद करते थे लेकिन लड़के ने कभी उस लड़की को वो प्यार का इजहार नहीं कर पाया और वो लड़की भी उस लड़के से अपने प्यार का इजहार नहीं कर पए खलास खत्म हो गई दोनों चले गए आज वर्सो बाद भी उस लड़के के दिल में उस लड़की के लिए वही फिलिंग है, वही प्यार है आज अपने उस प्रेम की यातरा को याद कर रहा है जो मैं अपनी शब्दों में आप लोगों के सामने रखूँगा और उमीद करता हूँ कि आप लोग बहुत पसंद करेगी तो आईए, शुरू करते हैं कि वो जब सामने आती थी मैं घबरा जाता था कुछ कहना तो दूर, उससे मैं नजरे भी नहीं मिला पाता वो इश्क था मेरा या मेरी नजरों का कुसरुआर था कुछ भी कह यार, वो मेरा पहला पहला प्यार था उसका गलती से भी छूजाना मेरी रूख का पा देता था वो चाहती थी मुझे, उसके इशारे बता देता था मानता हूँ, मानता हूँ, थोड़ा हम दोनों में तकरार था मानता हूँ, थोड़ा हम दोनों में तकरार था पर कुछ भी कह यार, मेरा पहला पहला प्यार था उसका किसी दिन कलास में ना आना मुझे बेचेन कर जाता था चिरियां घर के सामने उसके घर का मैं घंटो चकर लगाता था उसका च्छत पर निकलने का मैं करता इंतजार था कुछ भी को है यार वो मेरा पहला पहला प्यार था ये सिलसिला यूही चलता रहा वो तो चाहती थी हमेशा मेरे करीब आने की एक मही था जो हमेशा उससे दुर भागता रहा या तो मैं ना समझ था या मुझे मेरे टीचर्स का डिर था या तो मैं ना समझ था या मुझे मेरे टीचर्स का डर था अजीब हालात थे मेरे वो एक जिन्दिगी का अजीब सा सफर था दो साल गुजर गए पढ़ाई वी खत्म हो गई ना मैं उससे कुछ का पाया ना वो मुझसे कुछ का पाया आज भी उसके वो मुस्कुराहट आज भी उसकी वो मुस्कुराहट मेरे सपनों में आती है थोड़ी सी खुशियां थोड़ी आंसु दे जाती है वो कैसी मुहब्बत वो कैसा इकरार था खुश भी कोई वो मेरा पहला पहला पयार था मेरा पेरा देड़ा Thank you